नमस्कार, मैं गीता घाड़ी, स्मार्ट प्लस बुलेटिन में आपका स्वागत। सबसे पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। नगर निगम चुनाव के लिए आवेदन भरने के लिए उमड़ी भीड़। बेलगाम नगर निगम चुनाव की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को होगी। बेलगाम हवाई अड्डा सेवा में क्रांतिकारी बदलाव। जनवाड़ के शहीद जवान महेश घाटगे का अंतिम संस्कार। पूर्व मंत्री विनय कुलकर्णी जमानत पर रिहा। डेल्टा वायरस बढ़ा रहा है कोरोना का खतरा।
होटल आदर्शा पैलेस आपके लिए लाए हैं फूड पार्सल और home delivery service, breakfast, lunch और dinner, South Indian, North Indian, tandoori. COVID-19 के तहत स्वच्छता और सभी नियमों का पालन। आज ही ऑर्डर कीजिए और घर बैठे लजीज खाने का मजा उठाइए। हर पार्सल के साथ एक mask free. Hotel Adarsha palace, Lingaraj college के सामने, college road, Belagavi. Phone 08312435777 और 8884121718।
अब देखते हैं विस्तृत समाचार। नगर निगम चुनाव को लेकर आकांक्षी उम्मीदवारों की भीड़ उमड़ पड़ी है। चुनाव आयोग ने उम्मीदवारों को बहुत कम समय दिया है। ऐसे में उम्मीदवारों के लिए चुनौती सिर्फ 2 दिनों में नामांकन पत्र दाखिल करने की है। इसलिए अब 2 दिनों में आवेदन भरना होगा और फिर मतदाताओं से संपर्क करना होगा। शनिवार को आवेदन भरने के लिए अभ्यर्थियों की भारी भीड़ उमड़ी थी। उम्मीदवारों की उम्मीदवारी आवेदन के साथ आवश्यक दस्तावेजों को संलग्न करने का अभ्यास करना होगा, इसलिए उनकी गति तेज हो गई है। चुनाव की घोषणा के बाद भी कुछ अनिश्चितता का माहौल था। कुछ उम्मीदवार कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब जब तय हो ही गया है कि चुनाव होंगे तो पार्षद पद की लड़ाई जीतने की जद्दोजहद शुरू हो गई है। तो पार्षद पद की लड़ाई जीतने के लिए जद्दोजहद शुरू हो गई है। इसलिए शनिवार को शहर में आवेदन केंद्रों के स्थान पर आकांक्षी उम्मीदवारों के साथ समर्थकों और सुझाव देने वालों की भीड़ लगी रही। कोरोना को लेकर कई तरह की पाबंदियां लगाई गई है। उनके बाद चुनाव प्रक्रिया का सामना करने के लिए संघर्ष शुरू हो गया है। बेलगाम नगर निगम चुनाव की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को होगी। बेलगाम नगर निगम चुनाव के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर एक याचिका पर सोमवार 23 अगस्त को सुनवाई होगी। इस याचिका पर सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ताओं और उनके वकील द्वारा आवश्यक दस्तावेजों का मिलान किया जा रहा है। नगर निगम चुनाव कराने के संबंध में बेंगलुरु उच्च न्यायालय के आदेश को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी गई है। याचिका पर तत्काल सुनवाई की मांग करते हुए एक अंतरिम याचिका भी दायर की गई है। अंतरिम याचिका पर सोमवार को सुनवाई होगी।
बेलगाम हवाई अड्डा सेवा में क्रांतिकारी बदलाव। 25 साल पहले बेलगाम हवाई अड्डे से एक या दो विमान आ जा रहे थे, लेकिन अब इस एयरपोर्ट से 20 से ज़्यादा एयरलाइंस का संचालन हो रहा है। इससे पता चलता है कि बेलगाम में आर्थिक सुधार की काफ़ी गुंजाइश है। एयरपोर्ट के सुधार के लिए विभिन्न सुविधाएं उपलब्ध कराने में एयरपोर्ट अथॉरिटी के अधिकारियों और कर्मचारियों का अहम योगदान रहा है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन विभाग के सचिव प्रदीप सिंह खरोला ने यह विचार व्यक्त किया है। प्रदीप सिंह खरोला ने शुक्रवार को बेलगाम के सांबरा हवाई अड्डे का दौरा किया। निकट भविष्य में बेलगाम में 2 फ्लाइंग स्कूल स्थापित किए जा रहे हैं, इसका काम भी शुरू हो गया है। खरोला ने विश्वास जताया कि बेलगाम में फ्लाइंग स्कूल योजना सफल होगी। यात्रा के दौरान सांबरा एयरपोर्ट से निर्देशक राजेश कुमार मौर्य ने प्रदीप सिंह खरोला का स्वागत किया और उनका अभिनंदन किया। जनवाड़ के शहीद जवान महेश घाटगे का अंतिम संस्कार। महेश महादेव घाटगे, जो भारतीय सेना में सिपाही के पद पर सेवारत थे, उनका 19 अगस्त को चंडीगढ़ में सेवा के दौरान बीमारी से निधन हो गया। चिक्कोड़ी तालुका प्रशासन और जनवाड़ ग्राम पंचायत की ओर से राजकीय सम्मान के साथ उनके पार्थिव पर अंतिम संस्कार किए गए। महेश 2004 से सिपाही के रूप में सेना में सेवा दे रहे थे। चंडीगढ़ में सेवा के दौरान सेना के अस्पताल में बीमारी के कारण उन्होंने दम तोड़ दिया। शुक्रवार सुबह चंडीगढ़ से विशेष विमान से उनका पार्थिव शरीर पुणे स्थित सेना मुख्यालय लाया गया। बटालियन द्वारा श्रद्धांजलि देने के बाद उनके पार्थिव शरीर को पुणे से जनवाड़ लाया गया। उनके पार्थिव शरीर को यहां प्राथमिक विद्यालय में दर्शन के महार रेजिमेंट की टीम ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। पूर्व मंत्री विनय कुलकर्णी जमानत पर रिहा। हत्या के आरोप में पिछले 9 महीने से हिंडलगा जेल में बंद पूर्व मंत्री विनय कुलकर्णी को आखिरकार शनिवार सुबह जमानत पर रिहा कर दिया गया। धारवाड़ जिला पंचायत सदस्य योगेश गौड़ा की हत्या के मामले में पुलिस ने कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री विनय कुलकर्णी को गिरफ्तार किया था। कुलकर्णी 5 नवंबर 2020 से हिंडलगा जेल में बंद थे। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें सशर्त जमानत दे दी है। जमानत आदेश की प्रति शनिवार सुबह स्पीड पोस्ट से जिला कलेक्टर और हिंडलगा जेल प्रशासक को सौंपी गई, जिसके बाद जमानत की प्रक्रिया पूरी की गई। जेल से छूटने पर विनय कुलकर्णी के समर्थकों ने उन्हें सेब और फूलों की माला पहनाकर बधाई दी। इस बार जोरदार नारेबाजी भी की गई।
डेल्टा वायरस बढ़ा रहा है कोरोना का खतरा। इंसाकॉग के अनुसार भारत में डेल्टा वायरस वर्तमान में कोरोना फैलाने का मुख्य कारण है, इसलिए वैक्सीन की प्रभावशीलता कम लगती है और वायरस का प्रसार बढ़ रहा है। इंसाकॉग शीर्ष आनुवंशिक रैंकिंग संगठनों में से एक है। हालांकि टीकाकरण ने गंभीर बीमारी और मृत्यु के जोखिम को कम किया है, लेकिन इसने प्रसार को कम नहीं किया है, इसलिए टीकाकरण की आवश्यकता है। इंसाकॉग ने अपने 16 अगस्त के समाचार पत्र में यह स्पष्ट किया। टीकाकरण के घटते प्रभाव, डेल्टा वायरस के प्रसार को रोकने के लिए निवारक उपायों की विफलता डेल्टा वायरस के फैलाव को बढ़ा रही है। इस बीच 150 दिन में इलाज कराने वाले मरीजों की संख्या घटकर 3,63,605 हो गई है। भारत में टीकाकरण के बाद भी कुछ जगहों पर डेल्टा रेट बढ़ रहा है। इस बुलेटिन के अगले समाचार छोटे से ब्रेक के बाद।
होटल आदर्शा पैलेस आपके लिए लाए हैं फूड पार्सल और home delivery service, breakfast, lunch और dinner, South Indian, North Indian, tandoori. COVID-19 के तहत स्वच्छता और सभी नियमों का पालन। आज ही ऑर्डर कीजिए और घर बैठे लजीज खाने का मजा उठाइए। हर पार्सल के साथ एक mask free. Hotel Adarsha palace, Lingaraj college के सामने, college road, Belagavi. Phone 08312435777 और 8884121718।
ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत। अफगानिस्तान में सत्ता तालिबान के हाथ में आ गई है और दुनिया भर में हलचल मच गई। सभी देश अपने देशवासियों को बचाने के लिए लड़ने लगे हैं और कई अफगानी अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे हैं। इन सभी विकट परिस्थितियों में एक और गंभीर खबर सामने आ रही है, यानी करीब 150 भारतीयों को तालिबान ने काबुल एयरपोर्ट के बाहर हिरासत में लिया है। ANI की रिपोर्ट है कि तालिबान ने काबुल हवाई अड्डे के प्रवेश द्वार पर 150 भारतीयों को हिरासत में लिया है। विदेश मंत्रालय टिप्पणी के लिए तुरंत उपलब्ध नहीं था। इस बीच तालिबान के प्रवक्ता अहमदुल्ला वासेक ने अफगान मीडिया को बताया कि 150 भारतीयों का अपहरण नहीं किया गया है। समर्थ नगर में सिलेंडर फटने से 2 घायल। समर्थ नगर में एक नई कॉलोनी के एक घर में सिलेंडर फटने से 2 व्यक्ति घायल हो गए हैं। दोनों को इलाज के लिए यहां के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। मार्केट थाने में मामला दर्ज किया गया है। घटना समर्थनगर थर्ड क्रॉस स्थित नई कॉलोनी के एक घर में सुबह करीब 7 बजे हुई। इसके बाद क्षेत्र के लोग मौके पर पहुंचे। उन्होंने अपनी जान बचाते हुए घायल नागरिकों को निकालने का भी प्रयास किया, लेकिन घर बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया।
1,20,000 रुपये मूल्य की चोरी। पाटिल गली शनि मंदिर की भीड़ में पैदल चलने वालों के लिए काफ़ी परेशानी होती है। इसी भीड़ में शुक्रवार की शाम करीब 6 बजे चोरों ने तहसीलदार गली में एक महिला के पर्स से 3.5 तोला का मंगलसूत्र, एक ATM card और कुल 500 रुपये नकद चोरी कर लिए। शाम को लगे ट्रैफिक जाम में चोरों ने महिला के पर्स से लूटपाट की और मौके की ओर दौड़ पड़े। कुछ देर बाद जब महिला को पता चला कि उसके पर्स से चोरी हो गई है तो महिला हैरान रह गई। खड़े बाजार थाने में पुलिस में शिकायत दर्ज कराई गई है। कुर्ची पुलिस ने 35 लाख रुपए की चोरी पकड़ी। कुर्ची पुलिस ने 4 संदिग्ध चोरों को गिरफ्तार कर 35,60,000 रुपए मूल्य की ट्रॉली या ट्रैक्टर इंजन और रोटर जब्त किए। गिरफ्तार किए गए लोगों में बसवराज महादेव सणदी, दयानंद महादेव सणदी, चिदानंद सुपुत्र लाले और सिद्धराम भीमाप्पा पटद है। आगे की सूचना पर गश्त पर कुर्ची पुलिस ने 4 लोगों को सुतट्टी क्रॉस पर संदिग्ध हरकत करते देखा। उससे पूछताछ में चोरी का खुलासा हुआ। उनको हिरासत में लेते हुए 35,60,000 रुपए की सामग्री की चोरी करने की कबूली की। उन्हें कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया। मिरज हुबली पैसेंजर ट्रेनें फिर से चलेंगी। मिरज हुबली, मिरज कैसरलॉक इस रूट पर फिर से पैसेंजर ट्रेनें चलेंगी। रेलवे सूत्रों के मुताबिक नैऋत्य रेलवे ने पैसेंजर को उतारने की पूरी तैयारी कर ली है और रेलवे विभाग की ओर से हरी झंडी मिलते ही तारीख की घोषणा कर दी जाएगी। नैऋत्य रेलवे ने पैसेंजर शुरू करने के लिए रेलवे के जोनल विभाग से अनुमति मांगी है, पर 19 अगस्त को अनुमति के लिए पत्र भेजा गया है। जोनल विभाग से अनुमति मिलते ही पैसेंजर दौड़ना शुरू कर देगी। सुबह 10 बजे हुबली से रवाना हुए पैसेंजर 5:30 बजे हुबली और दोपहर 12:55 बजे मिरज से ट्रेन रात 8:40 पर हुबली पहुंचेंगे। मिरज कैसरलॉक शाम 5:25 पर रवाना होकर 11:40 पर कैसरलॉक पहुंचेगी। सुबह 5:40 पर पैसेंजर कैसरलॉक से रवाना होकर सुबह 11:35 पर मिरज पहुंचेगी। यह प्रस्तावित है। महाराष्ट्र एकीकरण समिति द्वारा मदद कक्ष की स्थापना। नगर निगम चुनाव की पृष्ठभूमि में जहां मध्यवर्ती महाराष्ट्र एकीकरण समिति एक प्रत्याशी को मैदान में उतारने का प्रयास कर रही है, वहीं दूसरी ओर समिति के प्रधान कार्यालय में एक हेल्प डेस्क खोली गई है। रंगूबाई पैलेस रामलिंग खिंड गली में कोषाध्यक्ष प्रकाश मरगाले और समिति के नेता रंजीत चौहान पाटिल सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक और दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक हेल्प डेस्क पर उपलब्ध रहेंगे। जिन लोगों को चुनाव में कोई समस्या है उनसे हेल्पलाइन पर संपर्क करने का आग्रह किया जाता है। पुणे आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के मैदान का नाम होगा नीरज चोपड़ा के नाम पर। पुणे में आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के मैदान का नाम नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा जाएगा, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। साथ ही इस बार 16 ओलंपिक एथलेटिक को सम्मानित किया जाएगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सोमवार को पुणे जाएंगे। इस बार वह आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट का दौरा करेंगे और कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस बार मैदान का नाम Neeraj Chopra army sports institute रखे जाने की संभावना है। उधर सेना के सूत्रों ने बताया कि नीरज को पदोन्नत किया जाएगा। ओलंपिक में नीरज के प्रदर्शन को देखकर कहा जा रहा है कि उन्हें नियमानुसार प्रमोशन मिलेगा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और रक्षा बलों ने पदक जीतने के बाद नीरज की सराहना की। देश में हर किसी को नीरज के प्रदर्शन पर गर्व है और रक्षा बलों ने कहा कि वह एक असली सैनिक की तरह लड़े। नीरज को 15 मई 2016 से 4 राजपूताना राइफल्स में सूबेदार के रूप में नियुक्त किया गया है। बबलू स्लैमर्स के पास राजीव गांधी कप। राजीव गांधी के 77वें जन्मदिन के उपलक्ष्य में शुक्रवार को कैंप के यूनियन जिमखाना ग्राउंड के टर्फ फुटबॉल ग्राउंड में यूथ कांग्रेस बेलगाम एसोसिएशन और यूथ फुटबॉल एसोसिएशन द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित बबलू स्लैमर्स ने 6 साइड इनविटेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट जीता। इस अवसर पर प्रतीक खाड़े को टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल खिलाड़ी और श्रेयस बांदेकर को सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर चुना गया। फाइनल मैच में अचानक डेट पर बबलू स्लैमर्स ने ब्रदर्स 11 को 5-4 से हरा दिया। बबलू स्लैमर्स ने पूरे मैच के दौरान ब्रदर्स 11 को 1-1 से बराबरी पर रोक रखा था। पेनल्टी शूटआउट पर 3-3 से ड्रॉ के बाद बबलू स्लैमर्स ने सडन डेथ के आधार पर ब्रदर्स 11 को 1-0 से हराया। फाइनल मैच के बाद आयोजित पुरस्कार वितरण समारोह में कांग्रेस युवा संघ के अध्यक्ष फैजान सेठ, शफी सेठ, खालिद अहमद, इमरान बेपारी, नाजिक बेपारी ने विजेता और उपविजेता को आकर्षक ट्रॉफियां और नगद पुरस्कार प्रदान किए। इस टूर्नामेंट में 8 टीमों ने भाग लिया था। Bablu Slammers, Brothers 11, Tiranga 11, Sheth Wizard 11 H, MD 11, Belgaum United, UFC, fast forward 11 टीमों ने भाग लिया। शुक्रवार को खेले गए एक दिवसीय टूर्नामेंट के सभी मैच अंतिम क्षण तक रोमांचक रहे।
विश्व युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप स्टाइल फाइनल। भारत की शैली सिंह ने शुक्रवार को विश्व युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप अंडर 20 महिला लॉन्ग जंप फाइनल में प्रवेश किया। नंदिनी अक्सारा हालांकि 100 मीटर बाधा दौड़ के फाइनल में पहुंचने में नाकाम रही। क्वालिफाइंग दौर में बढ़त बनाने के लिए शैली ने 6.40 मीटर की छलांग लगाई। 17 वर्षीय शैली ने पहले प्रयास में 6.34 मीटर और दूसरे प्रयास में 5.98 मीटर तक पहुंची, लेकिन फाइनल जंप में उन्होंने बेहतरीन लीप ली और रविवार को फाइनल में जगह पक्की कर ली। क्वालिफाइंग दौर में स्वीडन में माजा अस्काग और ब्राजील के लिसांड्रा कैम्पोस दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे। नंदिनी पहले दिन महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ में सेमीफाइनल में पहुंची। हालांकि नंदिनी फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकी और 14.16 सेकंड के समय के साथ छठे स्थान पर रही। पुरुषों की 110 मीटर बाधा दौड़ में तेजस शिरसे पांचवें स्थान पर रहे। पूजा महिलाओं की 1500 मीटर में 11वें स्थान पर रही। शनमुखा श्रीनिवास पुरुषों की 200 मीटर में पांचवें स्थान पर रहे और सेमीफाइनल से चूक गए। पुरुषों की 3000 मीटर स्टीपल चेज में सुनील जोलिया 11वें स्थान पर रहे। पंजाब किंग्स को धक्का, 22 करोड़ रुपए के दो खिलाड़ी प्रतियोगिता से बाहर। इंडियन प्रीमियर लीग के 14वें सीजन के बचे हुए मैच अगले महीने से यूएई में खेले जाएंगे। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की चर्चित लीग में दुनिया के तमाम दिग्गज और युवा खिलाड़ी खेलना चाहते हैं। आईपीएल से पहले पंजाब किंग्स को बड़ा झटका लगा है, लेकिन इसकी भरपाई के लिए पंजाब की टीम ने यूएई में खेले जाने वाले मैचों से पहले एक नए खिलाड़ी को टीम में शामिल किया है। नाथन एलिस, जिन्होंने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के लिए T20 में पदार्पण किया था, जॉय रिचर्डसन की जगह लेने के लिए टीम में रखा गया है। आईपीएल का 14वां सीजन 19 सितंबर से शुरू हो रहा है। प्रतियोगिता के लिए धीरे धीरे टीमें आयोजन स्थल पर पहुंचने लगी है। सीजन के बाकी 31 मैच यूएई में 15 अक्टूबर तक खेले जाएंगे। सभी फ्रेंचाइजी टीमें अपने घायल खिलाड़ियों के अलावा अन्य खिलाड़ियों को शामिल करने में लगी है।
इसी के साथ स्मार्ट प्लस बुलेटिन के आज के समाचार समाप्त हुए। धन्यवाद।